आच हम वारिकोसर जैसा thumbnail मोबाईल से बनाने वारे है Pixel Labब Appreciate के help से चले व्यडेख करते हैं तो सबसे पहले आप लोगो Pixel Lab एप्लीकेशन पर आ रहा रहा एंड आप लोगो इस वाले option पर जाना है यहां से MSI सलेक्ट करना है करक्ष्टम पर टैप करना है यहां पर आप लोग यूटुब चैनल बैनर या थाम्निल दोनों में से कोई भी Select कर सकते हैं तो मैं यहां पर यूटुब चैनल बैनर Select कर रहा हूँ दैन यहां से OK करेंगे आपका जो Default Text Screen पर लिखा होगा यह New Text उसको Select करना है इंडेलीट के अप्ट्ण प्रेंगे शक्यार आप लोग वाले प्ट्ण आना के अपना इमेज़ ले ले को पुरे फुली स्क्रीन में लगा दूँगा देन मैं लेयर वाले उप्सिन पर जाऊंगे इसको लॉक कर दूगा ताकि अपने पोजिशन से हिले ना मैं इसको डिसलेक्ट करूँगा एंड इंपोर्ट पर जाके अपना में पी एंजी लेंगे तो मैंने यहां पर वारी को सर का ही पी एंजी लिया है तो उनके थामनेल का यह कट आउट है तो इसलिए उनका जो सर होकर से थोड़ा सा कट गया है बट अड़्जस्ट कर लेंगे हम लोग इसको तो पहले तो मैं इसको पूरा फुली स्क्रीन में कर लेता हूं दैन इसको भी मैं लॉक कर दोंगा लेयर तो 3% रखता हूं देण आप लोग स्कर सकते हैं यहां पर यहां से ड़न करूंगो और मैं यहां लिखने अपर्लों को सब कापिटल लेटर में लिखना है तो और इस यह वाली ऑप्सिंपर टैप करूंगा तो यह उसक्ट करूँगा तो यह सब कापिटल हो जागा देन मैं यहां से done करूंगा तो हो सकता है आपका यह done करने पर new text आ जाए यहां पर आपको so ना करें जो आपका done हुआ है कि नहीं तो आप लोग को यहां से simply cancel कर देना है क्योंकि यह ग्लिक चल रहा है pixel application पर then यहां पर stock to आपका लिखा हुआ आ जाएगा then मैं इसको बड़ा कर दूँगा कुछ step से and इसका font हम लोग change कर लेंगे AB वाले option पर जाके आप जो भी लिखे वो अच्छे से दिखाई दे तो यहां पर मैं poppings extra boiled font use कर रहा हूँ then मैं इसको यहां पर कुछ step से adjust कर दूँगा then आप लोग को यहां पर एक option मिलेगा background का इसको enable करना है and यहां से आप लोग background का color चूज़ कर सकते हैं जैसे कि मैं यहां पर black color ले रहा हूँ and यहां पर आप लोग को कुछ options मिल जाते हैं left padding, right padding, top padding, bottom padding तो इनको आप लोग adjust कर सकते हैं then radius के option से आप लोग इसके corners को round कर सकते हैं तो जैसे मैं radius को 33 पर रख रहा हूँ तो इसके corners जो round हो जाएंगे and मैं left, right and top, bottom padding को adjust कर लेता हूँ then यहां से हम लोग done करेंगे and मैं इसको copy कर लूँगा and इस पर मैं double tap करकर यहां पर लिख लूँगा and background के option जाओंगा यहां से मैं yellow color select करूंगा इस वार background का, then यहां पर मैं कुछ adjustment कर लूँगा, then मैं यहां से done करूंगा, and यहां पर मैं जाओंगा color वाले option पर, and इसका color जो हैं, मैं black कर दूँगा, then यहां से हम लोग done करेंगे, and इस वाले option पर आएंगे, and यहां से आप लोग को shape लेना है, and shape लेने एक बाद यहां से done करेंगे, and इसका color आप लोग को change करके black कर लेना है, then यहां से मैं done करूंगा, and layer वाले option, make you rich, and stock to, जो हमने text लिखा, उसको lock कर दूँगा, then यहां से मैं back आऊंगा, and इसको मैं कुछ step से adjust कर लूँगा, make you के पीछे मेरे को लगाना है इसको, and यहां से वापस से हम लोग layer वाले option पर जाएंगे, and इसको drag करके make you rich के नीचे में रख लूँगा, and इसको थोड़ा सा मैं adjust कर दूँगा, कुछ step से, तो यह हमारा adjust हो चुका है, then यहां पर मैं import के option पर जाके कुछ pngs लगा लूँगा, अपने thumbnail में, तो मैंने एक यह download करके रखा था png, तो मैं इसको यहां पर लगा लेता हूँ, तो इसी tap से आप लोग वारी को सर जैसर thumbnail बना सकते है, and अभी तक आप गर आप लोगों ने वीडियो को like नहीं किया, यहां तक वीडियो देख लिए, वीडियो को like कर देना, and चानल पर नहीं तो subscribe कर लेना, then thumbnail को save करने के लिए, आप लोग को इस वाले option पर जाना है, save as image पर tap करना है, and custom पर tap करना है, and ultra select करना है, and यहां दो save to gallery कर लेना, आपका thumbnail save हो जायागा,